गुर्णाम जी से भी अनुरुद करूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कि आज कोई फैसला ना लिया, हम एक पंचाथ खिलाडियों की तरफ से रखेंगे, जिसमें सभी जितने भी अमारी खाप पंचायते हैं, जितने अमारे संगठन हैं, हम एक मंच पर इखटा करेंगे सब उनको, दो-तिन दिन में हम आपको पंचाथ की जगह बता देगे, जितना आप लोग सपोर्ट कर रहे हमें, जितना आप लोग सपोर्ट कर रहे हमें, वही इम्मत है, निचो दो-तिन गटना यह ऐसी हो चुकी है, हमारे कि लाडियों के साथ, बेनों के साथ, बेटियों के सा कि वो बिल्कुल आज टूटी हुई है वही सक्ति आप लोग उने दे रहे हैं कि आज पूरा देश हमारे साथ कड़ा है 28 तारिक की जो गजना हुई उसके लिए मैं आपका दन्यवाद करूँगा कि आप लोगों ने आने की कोशिश की लेकिन पुलिस परसासंदवारा जाज़ा जोर जबरदस्ती करी गई आप नहीं पोच पाएं लेकिन दुख इस बात का इस देश के लिए इतना सब कुछ करने के बाद हमारी बेटियों की बेहनों की इजट के साथ खेला जाता उसके बाद भी कुछ नहीं हो पाया मैं आज यहां पर आया हूँ आप सभी से यही अनुरुत करूँगा कि हमें एक साथ जुड़ने की जरूरत है अलग अलग अगर हम बटे रहेंगे तो हम यह लड़ाई नहीं जीत पाएंगे आज हमें एक मंच पर इखटा होरेगी जरूरत है जैसे मंदी भाई ने बताया चंदर सेकर भाई ने बताया था कि भाई हम एक पंचाज की दरोरी है एक पंचाज सोरं में होई थी पीछे एक पंचाज कुरुक छेतर में होई थी तो मैं उसके लिए समाचा हुआ कि हम लोग वापे नहीं पोच पाए लेकिन मैं सबसे अपील करूँगा, अनुरद करूँगा कि इखटा हो जाईए एक कोल मैं गुर्णाम जी से भी अनुरद करूँगा रिक्वेस्ट करूँगा कि आज कोई फैसला ना लेया एक पंचाद हम रखेंगे खिलाडी, वो कोल हम देंगे वो जगह हम बताएंगे आपको, सबी को इखटा करके हम पंचाद रखना चाहते अलग अलग बाग में हम नहीं बटना चाहते और ये किसी जाती वी से इसकी लड़ाई नहीं है ये अमारी इज़त और मान की लड़ाई है और जब तक हम इसमें बटते रहेंगे तो हम नहीं जीत पाएंगे तो मैं आपसे अनुरोद करूँगा गुर्णाम जी से भी अनुरोद करूँगा कि आप आज कोई भी फैसला ऐसा ना ले कि हम बाबो में बट बट के उसके उपर अगर हम पूरा नीकर पाते तो उसमें भी अमारी जीत नहीं पाती तो उसमें भी आमें नुक्शान है जी वही चीज है आप लोग इसलिए अमारे साथ करे हैं तो वही चीज मैं बोल रहाँ कि सभी इखटा होगे हम एक पंचाथ खिलाडियों की तरफ से रखेंगे जिसमें सभी जितने भी आमारी खाप पंचाथे हैं जितने आमारे संगठन है हम एक मंच पर इखटा करेंगे सब को यह मुडलाना की जो दर्ती है यहांसे मैं अपिल करता हूँ जितने भी हमारे खाप पोदरी है जितने भी संगठन है हम जो आप लोगों को को पंचाथ के लिए हम आप लोगों को एक जगह बताएंगे तीन से चार दिन में हम वो जगर डिसाइड करके आप लोगों को बता देंगे कि वह आपे पंचाथ रखी जाएगी और वह आपे सभी कठा हो के हम वहाँ से जो नेना लेंगे वो हमारी बेहन बेटियों की इच्चत और मान समान की लड़ाई के लिए वो और मजबूती के साथ आगे बढ़ेंगे तो मैं आप सभी का बहुत बहुत दन्यवाद करता हूँ और हाँ एक साक्सी और विनेशिया पर नहीं आपाई उनके लिए मैं समाच चाहूँगा क्योंकि उनमें अभी इतनी हिम्मत नहीं है जो गटनाए गटी है 28 साई के बाद भी और 30 तारीक का जो दंगा नदी वाला जो गटना थी उसके बाद वो बिल्कुल टूट चुकी है उनको हम इमत दे रहे हैं उनके साथ परिवार का एक ना एक सदे से जरूर है कि कोई ऐसी गल्ती ना कर देए कि हमारे समाज में ये सोचे कि समाज साथ नहीं था तो मैं आपके मादम से यही बोलना चाहूँगा कि आपका जो सयोग है उसके लिए हम आपका अर्दे से दन्यवाद करते हैं और हमेशे आपके आबारी और रणी रहेंगे कि आपने हमें सयोग दिया है और जो कोल देंगे वो आप जरूर बता देंगे जिस दिन भी हम पंचाद रखें जादा से जादा संक्या में उस पंचाद में बहुंचना है दो तिन दिन में हम आपको वो पंचाद की जगह बता देंगे दन्यवाद जी